22 साल पहले आज ही के दिन नेपाल में हुआ था रॉयल हत्याकांड। प्रिंस ने राजा रानी के साथ साथ 9 लोगों को मारी थी गोली। क्या थी पूरी कहानी, बताएंगे हम आपको इस वीडियो में। नमस्कार, सत श्री अकाल, आप देख रहे हैं N1 Live और मैं हूं रूही ग्रोवर। जी हां, आज ही के दिन नेपाल के पूरे राज परिवार का कत्लेआम हुआ था और ये बात हम आपको बताएंगे कि वो क्या वजह रही कि प्रिंस दीपेंद्र ने इतना बड़ा कदम उठाया। नेपाल की एक लोक कथा है जो बहुत ही प्रचलित है। बताया जाता है कि 1769 ईस्वी की बात है जब पृथ्वी नारायण शाह ने नेपाल की 3 रियासतों को जीतकर खुद को राजा घोषित कर दिया। एक बार वो काठमांडू जा रहे थे, रास्ते में उनकी मुलाकात एक सन्यासी से हुई। सन्यासी भूखा है ये सोचकर राजा ने एक कटोरे में उसे दही दिया। सन्यासी ने दही चखा और फिर कटोरा वापस राजा को दे दिया। राजा ने जूठा दही जमीन पर फेंक दिया। उस दही पर राजा के पांव की दसों उंगलियां पड़ गई। ये देखकर सन्यासी क्रोधित हुआ और राजा से पूछा कि दही क्यों फेंका। राजा ने जवाब दिया, जूठा दही खाना राजा को शोभा नहीं देता। तब सन्यासी ने राजा को धिक्कारते हुए कहा, अगर तूने दही खा लिया होता तो तेरी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती। चूंकि गिरा दही राजा की दसों उंगलियों पर लगा था, इसलिए उसी दिन 10 पुश्तों बाद राजशाही खत्म होने का श्राप मिला था। नेपाल के कुछ लोग मानते हैं कि 1 जून 2001 को हुआ राज परिवार का नरसंहार उसी श्राप का फल था। जी हाँ, बात है 1 जून 2001 दिन शुक्रवार, यानी आज से ठीक 22 साल पहले नेपाल के शाही महल में एक पार्टी चल रही थी। जगह थी काठमांडू में नारायण हिती पैलेस। राजा बीरेंद्र, रानी ऐश्वर्या समेत राज परिवार के एक दर्जन से ज्यादा लोग मौजूद थे। पैलेस के गार्डन में एक पार्टी चल रही थी। नेपाल के राज परिवार में हर हफ्ते ऐसी ही पार्टियां होती थी। पार्टी में राज परिवार के सभी मेंबर्स थे, छोटे बच्चों से लेकर बड़े बूढ़ों तक। इसमें से एक राजकुमार दीपेंद्र भी थे। वो शाम 6:45 पर पार्टी में पहुंच चुके थे और पास ही के कमरे में बिलियर्ड्स खेल रहे थे। थोड़ी देर में महारानी ऐश्वर्या 3 ननंदों के साथ पहुंची। महाराजा बीरेंद्र एक पत्रिका को इंटरव्यू देकर थोड़ी देर से पहुंच गए वहां पर। दीपेंद्र के चचेरे भाई राजकुमार पारस भी मां और पत्नी के साथ पहुंचे हुए थे। पार्टी में सब हंसी खुशी से शामिल थे, लेकिन राजकुमार दीपेंद्र के साथ सब सामान्य नहीं था। उन्होंने इतनी ज्यादा शराब पी ली थी कि ठीक से खड़े भी नहीं हो पा रहे थे। नशे में लड़खड़ा कर गिरे तो उनके छोटे भाई निराजन और चचेरे भाई पारस ने कुछ लोगों की मदद से उन्हें उनके कमरे में पहुंचाया। थोड़ी देर बाद दीपेंद्र आर्मी की वर्दी पहने कमरे से बाहर निकले। उनके एक हाथ में जर्मन मशीन गन MP5K थी और दूसरे हाथ में कोल्ट M16 rifle थी। एक 9 mm पिस्टल भी उनकी पैंट में लगी थी। दीपेंद्र को इस हाल में बाहर आते देख पार्टी में मौजूद लोग हैरान रह गए।
दीपेंद्र आगे बढ़े और पिता बीरेंद्र शाह की ओर देखा। कोई कुछ समझ पाता तब तक दीपेंद्र ने मशीन गन पिता की तरफ कर ट्रिगर दबा दिया। कुछ सेकंड बाद नेपाल के महाराजा जमीन पर पड़े थे। दीपेंद्र के चाचा उन्हें रोकने के लिए बढ़े, लेकिन दीपेंद्र ने पॉइंट ब्लैक रेंज से उनके सिर में गोली मार दी। गोली उनके सिर को छेदते हुए पार कर गई। दीपेंद्र कमरे से निकलकर गार्डन में गए। अब तक वहां मौजूद लोगों को अनहोनी का अंदाजा लग चुका था। महारानी ऐश्वर्या उनके पीछे भागी। छोटे भाई प्रिंस निराजन भी मां के साथ दौड़े, पर दीपेंद्र ने पहले अपनी मां और फिर भाई निराजन को भी गोली से छलनी कर दिया। 3 से 4 मिनट में दीपेंद्र 12 लोगों पर गोली चला चुके थे। आखिर में गार्डन से होते हुए बाहर तालाब पर बने ब्रिज पर खड़े हुए और जोर जोर से चीखने लगे। फिर खुद को भी सिर में गोली मार ली। मिनटों के कत्लेआम के बाद भी महाराजा बीरेंद्र की सांसें चल रही थी। दीपेंद्र भी अभी जिंदा थे। कुछ मिनट बाद कार से घायलों को ले जाया जाने लगा। संयोग ऐसा हुआ कि गोली चलाने वाले दीपेंद्र और जख्मी पिता बीरेंद्र को एक ही कार में हॉस्पिटल ले जाया गया। 9:15 रात में घायलों को लेकर कारें अस्पताल पहुंची। थोड़ी ही देर में नेपाल के सर्वश्रेष्ठ हार्ट सर्जन, न्यूरो सर्जन और प्लास्टिक सर्जन वहां पहुंच गए। रानी को कार से उतारते ही डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। थोड़ी देर बाद महाराज बीरेंद्र को भी मृत घोषित कर दिया गया। एक बार में हॉस्पिटल में इतने घायल पहुंचे थे कि ट्रॉमा में कोई बिस्तर नहीं बचा था। दीपेंद्र को स्ट्रेचर पर अंदर लाया गया तो उनके लिए कोई बेड नहीं बचा था। उन्हें जमीन पर गद्दा बिछाकर लिटाया गया। फिर थोड़ी देर में दीपेंद्र को ऑपरेशन थिएटर में ले जाया गया। 3 दिन बाद 4 जून को दीपेंद्र की भी मौत हो गई। आखिर राजकुमार दीपेंद्र ने अपने ही परिवार को क्यों मारा, इसका जवाब आज तक नहीं मिल पाया। नेपाल की सरकारी रिपोर्ट से लेकर मीडिया और इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन करने वाले ने अलग अलग थ्योरी को सामने रखा है। पहली थ्योरी के मुताबिक इस हत्याकांड के 19 दिनों बाद एक अखबार में खबर छपी। इसमें दावा किया गया कि प्रिंस दीपेंद्र ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उन्हें उनकी प्रेमिका देवयानी राणा से शादी नहीं करने दिया जा रहा था। यहां तक कि उनके पिता महाराजा बीरेंद्र ने गद्दी से बेदखल करने की बात कह दी थी। इंग्लैंड में 1987 से 1990 के बीच पढ़ाई के दौरान मिले दीपेंद्र और देवयानी घरवालों की बात दरकिनार कर मिलते रहे। राजकुमार अपने परिवार के सामने देवयानी से शादी करने की मिन्नतें करते रहे। उस समय की खबरों की माने तो 2001 वो साल था जब राजकुमार दीपेंद्र का सब्र जवाब दे गया था। दूसरी थ्योरी, हत्याकांड के एक साल बाद नेपाल में अंडरग्राउंड माओवादी नेता बाबूराम भट्टाराई का एक अखबार में लेख छपा। इसमें कहा गया कि ये पूरी घटना एक पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेसी थी। लेख में कहा गया कि राज परिवार को तबाह करने के पीछे भारत की इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ और अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसी CIA का हाथ है। इस कॉलम के छपने के तुरंत बाद अखबार के 3 एडिटर्स को गिरफ्तार कर लिया गया।
2009 में नेपाल के पूर्व palace military general Vivek Shah ने एक किताब लिखी, माइले देखे को दरबार, यानी कि राजमहल किसने देखा, और दावा किया कि मुमकिन है कि इस हत्याकांड के पीछे भारत का हाथ है। नेपाल के ही एक और नेता पुष्प कमल दहाल उस समय माओवादी नेता थे, उन्होंने भी दावा किया कि इस हत्याकांड के पीछे रॉ की साजिश थी। जानकारी के अनुसार बता दें कि अस्पताल से महाराजा बीरेंद्र के डॉक्टर और उनके छोटे भाई के दामाद राजीव शाह ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उन्होंने बताया कि उस रोज नशे की हालत में दीपेंद्र पार्टी में आए और राजा रानी समेत 9 लोगों को मार गिराया। डॉक्टर राजीव शाह ने दीपेंद्र के चचेरे भाई पारस की खूब तारीफ की थी। दीपेंद्र की भी मृत्यु के बाद तब पारस के पिता और राजा बीरेंद्र के छोटे भाई ज्ञानेंद्र को नेपाल नरेश बनाया गया। ज्ञानेंद्र उस दिन काठमांडू में ना होकर कहीं और थे, तो ज्ञानेंद्र के परिवार के सभी लोगों की जान बच गई थी। इसलिए ये अफवाह भी उड़ी कि गद्दी पाने के लिए शायद ज्ञानेंद्र और पारस ने मिलकर इस हत्याकांड को अंजाम दिया। पर जब इस घटना की जांच के लिए नेपाल के चीफ जस्टिस केशव प्रसाद उपाध्याय और नेपाली संसद के स्पीकर तारानाथ राणा भट्ट की एक कमेटी बनाई गई। एक हफ्ते की जांच के बाद रिपोर्ट सामने आई। रिपोर्ट में सैकड़ों गवाहों के बयान से बताया गया कि इस हत्याकांड के पीछे राजकुमार दीपेंद्र ही थे। आपको वीडियो कैसी लगी हमें जरूर बताएं और देखते रहें N1 Live.